दोस्तों डे 4 की शुरुआत बहुत ही ज़्यादा शानदार तरीके से हुई, क्योंकि 21वें ओवर की 5वीं गेंद पर अक्षर पटेल ने सबसे पहले आज रेहान अहमद का विकेट लिया, जहां उनकी गुगली रेहान अहमद के सीधा यहां पर सटीक पैड पर लगती है और यहां पर तुरंत ही एम्पायर आउट का सिग्नल देते हैं। लेकिन उसी समय पर डीआरएस की मांग की जाती है और थर्ड एम्पायर के पास में जाने पर पहले बॉल ट्रैकिंग चेक की जाती है और यहां पर अल्ट्रा एज भी क्लियर होने पर साफ पता चल जाता है कि रेहान अहमद 23 रन बनाकर आउट हो चुके हैं। और दोस्तों इसके बाद क्या था, विकेट्स गिरने की लगातार यहां पर शुरुआत हो जाती है। 28वें ओवर की दूसरी गेंद पर यहां पे ओली पॉप का विकेट रोहित शर्मा ने काफी शानदार तरीके से लिया, जब अश्विन की एक गेंद पर हल्का सा एज लगने की वजह से बॉल पीछे खड़े रोहित शर्मा के हाथों में पहुंच जाती है और यहां पर रोहित शर्मा काफी खुशी के साथ में बॉल को कैच करते हैं, क्योंकि ओली पॉप सिर्फ 23 रन बनाकर पवेलियन की तरफ लौट जाते हैं। इसी के 2 ओवर बाद में अश्विन ने एक और बड़ा विकेट लिया, जहां पर उन्होंने जो रूट को आउट करवा दिया। दरअसल 30th over के आखिरी गेंद पर जैसे ही जो रूट ने बल्ला घुमाया और यहां पर नीचे अक्षर पटेल दौड़ कर आते हैं और बॉल को कैच कर लेते हैं। जो रूट बहुत ही शानदार तरीके से खेल रहे थे, लेकिन यहां पर सिर्फ 16 रनों की पारी खेलकर उन्हें भी पवेलियन लौटना पड़ जाता है। और अब यहाँ पर बारी थी जैक क्रॉली की, क्योंकि वो डे 4 की शुरुआत से ही बैटिंग कर रहे थे और उन्होंने 73 रन बना दिए थे। लेकिन 41 ओवर के अंदर कुलदीप यादव ने डायरेक्ट एलबीडब्ल्यू करके उन्हें यहाँ पर शिकार बना लिया। दरअसल जैसे ही कुलदीप यादव ने गेंद डाली, बॉल सीधा जाकर पैड पर टकराती है और यहाँ पर रोहित शर्मा सभी लोगों से बात करके तुरंत ही डीआरएस लेने का फैसला करते हैं। अल्ट्रा एज से क्लियर होने के बाद में बॉल ट्रैकिंग को देखकर समझ में आ जाता है कि जैक क्रॉली साफ तौर पर आउट हो चुके हैं और जैक क्रॉली 73 रन बनाकर काफी ज्यादा निराश होकर पवेलियन की तरफ लौट जाते हैं। अब जसप्रीत बुमराह भी यहां पर पीछे नहीं रहने वाले थे, इसीलिए अगले ही ओवर में जसप्रीत बुमराह ने चौथे गेंद पर जॉनी बेस्टो का विकेट लिया, जहां पर डायरेक्ट उन्होंने एलबीडब्ल्यू करके जॉनी बेस्टो को आउट कर दिया और तुरंत ही यहां पर एम्पायर भी आउट का सिग्नल देते हैं। लेकिन जॉनी बेस्टो काफी ज्यादा कॉन्फिडेंट थे, इसी वजह से उन्होंने डीआरएस की मांग करी। लेकिन यहां पर दोस्तों अल्ट्रा एज बिल्कुल क्लीन होता है, लेकिन जब बॉल ट्रैकिंग चेक किया जाता है तो एम्पायर्स कॉल की वजह से जॉनी बेस्टो 26 रन बनाकर आउट हो जाते हैं। और इसी के बाद में अगला विकेट श्रेयस अय्यर ने लिया, जहां पर 52 ओवर के चौथी गेंद पर श्रेयस अय्यर ने शानदार तरीके से यहां पर एक रन आउट करके दरअसल अश्विन की एक गेंद पर जैसे ही बेन फोक्स ने हल्का सा यहां पर कट लगाया, दूसरी तरफ से बेन स्टोक्स दौड़ना शुरू कर देते हैं, लेकिन बॉल यहां पर श्रेयस अय्यर के हाथों में पहुंच जाती है और वो दूर से ही सटीक निशाना लगाकर विकेट्स की गिल्लियां उड़ा देते हैं। और फिर थर्ड एम्पायर के पास में जाकर जब स्लो मोशन में चेक किया जाता है तो पता चलता है कि बेन स्टोक्स रन आउट हो चुके हैं और सिर्फ 11 रनों की अपनी पारी खेलकर उन्हें भी निराश होकर पवेलियन की तरफ लौटना पड़ जाता है। और बेन स्टोक्स के आउट होते ही रोहित शर्मा के साथ ही पूरी टीम के चेहरे पर एक खुशी नजर आती है, क्योंकि ये भारत के लिए बहुत ही बड़ा विकेट था।
तो इसी के साथ में दोस्तों आज का मैच जो है भारत काफ़ी आसानी से जीत जाएगा, ये देखकर श्योर हो चुका है, क्योंकि इंग्लैंड की जो टीम है वो बहुत ही जल्दी आउट हो रही है। तो ये था इंडिया वर्सेस इंग्लैंड का सेकंड टेस्ट का डे 4 का हाईलाइट्स। आपको कैसा लगा और क्रिकेट न्यूज़ से जुड़ी ऐसी ही जानकारी और देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।